Good morning my beautiful people कैसे आप सभी लोग? I hope you all are doing well और गाइज मैं भी डूइंग ग्रेट तो सारी रात बस snowfall का वेट करती रही और रात को अंधेरे में उठ के देख नहीं सकती कि बाहर snowfall हो रही है नहीं हो रही है बट बारिश की आवाज़ जो है वो झमाझम सारी रात आती रही और अभी हो चुकी है सुबह, हल्की सी जो है वो सूरज की किरणें निकली थी बट अभी वो भी जा चुकी है सारी तरफ जो है गीला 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 हो रहा है। और मेरे पीछे आप देख रहे हैं ये पहाड़ियाँ, ये है कुफरी की पहाड़ियाँ, क्योंकि कल रात को बहुत सारे लोग बोल रहे थे भाई कि आपके रूम से कहाँ कुफरी दिखाई देता है और snowfall नहीं हो रही है, फॉल्स अपडेट मैंने दिया है। तो हैव अ लुक, ये पीछे कुफरी की पहाड़ियाँ जहाँ पे आपको snowfall देखने को मिल रही है अभी। और मैं बात करूँ नारकंडा, कुफरी, मशोबरा, जाखू हिल साइड में अच्छी खासी snowfall हुई है गाइस। तो जो मैंने लास्ट अपडेट दी थी वो बिल्कुल भी फॉल्स नहीं थी, क्योंकि जब मुझे हंड्रेड परसेंट श्योरिटी होती है तभी मैं अपडेट देती हूँ। अब हम बात करेंगे इस वीडियो में फर्दर वेदर की। तो गाइज आज के दिन का भी वेदर जो है वो ख़राब बताया, बट चांसेस है सिर्फ और सिर्फ बारिश होने के, हो सकता है हायर एल्टीट्यूड वाले जो एरियाज़ है वहाँ पे snowfall देखने को मिल जाए। और गाइज अब फैब की हम बात करेंगे, क्योंकि फैब आने वाला तो फैब में वेदर कैसे रहता है। फोर्थ ऑफ फैब को लास्ट टू ईयर से कंटिन्यूसली जो है वो snowfall देखने को मिल रहा है, वो भी अच्छा खासा snowfall देखने को मिलता है फोर्थ ऑफ फैब को। लेकिन इस बार अगर मैं वेदर फोरकास्ट के अकॉर्डिंग बात करूँ तो फोर्थ ऑफ फैब को बिल्कुल वेदर क्लियर है और एट्थ फैब तक की अगर मैं बात करूँ तो बीच में क्लाउड्स, साफ मौसम, क्लाउड्स, साफ मौसम ऐसा रहने वाला है। मतलब हो सकता है बीच में चेंजेस आ जाए, बारिश होने के चांसेस हो जाए या फिर snowfall होने के चांसेस हो जाए, उसकी अपडेट मैं आपको देती रहूँगी जैसे जैसे जो है वो बदलाव आते रहेंगे। लेकिन फरवरी मार्च में भी snowfall होता है, फरवरी एंड तक, और मार्च में भी हम उम्मीद लगा के बैठते हैं कि snowfall हो जाए। तो इतनी जल्दी होप खोने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हायर एरियाज़ में शिमला के जो है snowfall हो चुकी है, लेकिन जो हमारे लोकल एरियाज़ है वहाँ पे भी snowfall होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो हो सकता है अभी snowfall हो जाए। और गाइज़ मैं आपको एक और बात बता दूँ कि अभी हम सोच रहे हैं हाई फैब आ गया, snowfall नहीं हो रही, लेकिन यहाँ पे कई बार अप्रैल में भी snowfall होती है, तो इतनी ज़्यादा जो है वो होने की ज़रूरत नहीं है डिसअपॉइंट। हो सकता है snowfall हो जाए, जल्दी देखने को मिल जाए snowfall. और जो लोग snowfall देखने के लिए आना चाहते हैं, स्पेशली लोकल एरियाज़ है जो हमारे हायर एरियाज़ में नहीं जाना चाहते, हो सकता है उनको भी जल्दी snowfall देखने को मिले। और स्नो से रिलेटेड एक्टिविटीज़ भी आप शिमला में कर सकते हो फैमिली, क्योंकि जब भी कुफरी वगैरह या हायर एरियाज़ में snowfall वगैरह हो जाती है तो स्नो से रिलेटेड एक्टिविटीज़ आप लोग वहाँ पर कर सकते हो, है ना। और एक और बात मैं आप लोगों को बता दूं कि अभी जो है एक हफ्ते तक वेदर क्लियर भी नहीं है और क्लाउड्स है, क्लियर है, क्लाउड्स है, ऐसा मौसम आ रहा है। तो गाइज एक हफ्ते तक snowfall के चांसेस नहीं है। बहुत सारे लोग फॉल्स अपडेट्स दे देते हैं कि snowfall हो रही है, बट snowfall नहीं होती है। तो पहले इंश्योर करके यहाँ पे आए, होटल्स वगैरह की बुकिंग पहले करके आए, अपने साथ वार्म क्लोथ्स वगैरह कैरी करके लाए। बच्चे और बुजुर्गों को लेके आ रहे हो तो ज़्यादा ध्यान रखने की आप लोगों को ज़रूरत है। मनाली साइड में पूरे एक हफ्ते तक नेक्स्ट वन वीक है, वहाँ पर snowfall होने के forty sixty forty sixty eighty percent chances है, तो वहाँ पर आपको snowfall देखने को मिल सकती है। तो गाइज यही थी वेदर की अपडेट। आई होप आप लोगों को अच्छी लगी है। अच्छी लगी है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना सो that आपके पास नेक्स्ट अपडेट भी आ जाए, और बेल आइकन को प्रेस कर देना और लाइक कर देना वीडियो को, कमेंट में बताना वीडियो कैसी लगी, और अगर अच्छी लगी है तो प्लीज़ शेयर भी कर देना। Love you all, bye bye.